नमस्कार, वुरत कथा चैनल पर आपका स्वागत है, आईए सुनते हैं गणेश जी की कहानी, प्राचिन काल की बात है, एक बार गणेश जी ने पृत्वी के मनस्यों की परिछा लेने का विचार किया, वे अपना रूप बदल कर पृत्वी पर भ्रमन करने लगें, उन्होंन कोई मेरे लिए खीर बना दे, कोई भी उन पर ध्यान नहीं दे रहा था, बलकि लोग उन पर हस रहे थे, वे लगतार एक गाउं के बाद दुसरे गाउं इसी तरह चक्कर लगाते हुए पुकारते रहें, पर कोई खीर बनाने के लिए तयार नहीं था, सुबह से साम हो गई गणेची लगतार घुमते रहें, काफी गुमने के बाद वह एक गाउं से गुचर रहे थे, वहाँ पर एक बुढ़िया थी, साम के वक्त अपनी जोपड़ी के बार बैठी हुई थी, तब ही गणेची वहां से पुकारते हुए निकलें, कि कोई मेरी खीर बना दे, कोई मे बरतन ले आओ, बुढ़िया एक कटोरी लेकर जब जोपड़ी के बार आई, तो गणेची ने कहा, अपने घर का सबसे बड़ा बरतन लेकर आओ, बुढ़िया को थोड़ी जुझुलाट हुई, पर उसने कहा, चलो बच्चे का मन रख लेती हुई, और अंदर जाकर वह बरतन जोपड़ी के बाहर लाती गई, और उसमें गणेची दूद भरते चले गए, इस तरह से घर के सारे बरतन दूद से लबा लब हो गई, गणेच भगवान ने बुढ़िया से कहा, मैं असनान करके आता हूँ, तब तक तुम खिर बना लो, मैं वापस आकर खाऊंगा, बुढ़िया ने पूछा, मैं इतनी सारी खिर कर क्या करूंगी, इस पर गणपती महराज बोले, सारे गाउं को दावत दे दो, बुढ़िया ने बड़े प्यार से मन लगा कर खिर बनाई, खिर की भीनी भीनी, मीठी मीठी खुसबू, चारों दिसाओं में फैल गई, खिर बनाने के बाद, वह हर घर में जाकर, खिर खाने का नियुता देने लगी, लोग उस पर हस रहे थे, बुढ़िया के घर में खाने का दाना नहीं, और यह सारे गाउं को खिर देने का दावत दे रही है, लोगों को कुतुहल हुआ, और खिर की खुसबू से, लोग खीच चल तब उसके मुँ में पानी आ गया, उसे बड़ी जोर से भूख लगने लगी, उसने एक कटोरी में खिर निकाली, और दरवाजे की पीछे बैठ कर, खाने की तयारी करने लगी, इसी बीच एक छीटा गिर गया, और गनपती महराज को भोग लग गया, और वह प्रसन्न हो ग मेरा पेट पूरी तरह से भर गया है, मैं त्रिप्त हूँ, अब तू खा ले, अपने परिवार और गाउवालों को खिला, बुडिया ने कहा, यह तो बहुत जादा है, सबका पेट भर जाएगा, इसके बाद भी अब बच जाएगा, उस बची खिर का मैं क्या करूँगी, इस पर गणेश जी बोले, उस बची खिर को रात में अपने घर के चारों कोनों में रख देना, और बुडिया ने ऐसा ही किया, जब सारा गाउव जी भर कर खा चुका, तब भी धेर सारी खिर बच गई, उसने उसके पात्रों को अपने घर के चारों तरफ रख दिया, जनपती महराज का एक भवे मंदिर बनवाया, और शाथ में एक बड़ा से तलाब खुदवाया, इस तरह उसका नाम दूर दूर तक प्रसिद्ध हो गया, उस जगा वार्शिक मेले लगने लगने, लोग गणेश जी की किरपा प्राप्त करने के लिए, उस अस्थान पर करें, तो प्रेम से बोलिये गनेश जी महराज के चैए।